Aaswad Ghar ki rasoi se आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं गिट्स के gulab jamun. वैसे तो ये gulab jamun बनाना बहुत ही आसान है, पर बहुत बार ऐसा होता है कि हमारे gulab jamun Perfect नहीं होते। तो Perfect बनाने के लिए मैं सारी ट्रिक्स बताने वाली हूँ और इसी प्रीमिक्स से हम बनाएंगे Kala jamun भी। तो वीडियो को एंड तक पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने 200 ग्राम्स का packet लिया हुआ है और इस packet को मैं पूरा मिक्सिंग बाउल में ऐड कर दूँगी। देखिए ये मैंने सारा packet ऐड कर दिया है और इसमें हल्के से थोड़े-थोड़े दाने होते हैं, या वो आप हाथ से मिक्स कर लीजिए या आप चाहे तो छान भी सकते हैं। तो इस मिश्रण को आप पानी या दूध दोनों से बना सकते हैं। तो हम दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक बाउल भरकर दूध लिया है और थोड़ा-थोड़ा दूध करके हम इसे गूँथ लेंगे। थोड़ा-थोड़ा दूध डालना है, एक ही साथ हमें सारा दूध ऐड नहीं करना। तो देखिए थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर मैं इसे हाथों से मिक्स कर रही हूँ। इसे बस मिक्स करना है, जैसे हम आटा गूँथते हैं एकदम उस तरह से गूँथना नहीं है। तो देखिए मैंने एक पूरा बाउल इसमें दूध ऐड कर दिया है और ये अभी भी काफ़ी सूखा सूखा सा है। तो मैंने एक एक बाउल और मिल्क लिया है। अब इसका इसे भी ऐड करके थोड़ा थोड़ा ऐड करके हम आटा को गूँथ लेंगे। पूरी तरह हमें गूँथना नहीं है, बस हाथों से ऐसे मिक्स करना है हमें और थोड़ा सा गीला हमें छोड़ना है इस प्रीमिक्स को, एकदम सूखा सूखा नहीं रखना। देखिए थोड़ा सा मैंने दूध और ऐड किया है और इसे हाथों से बस मिक्स करना है। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। यह भी गीला गीला आप देख सकते हैं कैसा गीला गीला कंसिस्ट दिख रहा है ये। बस इस तरह हम मिक्स करेंगे। देखिए अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है और हल्का गीला हमें इसे छोड़ देना है। तो ये इस लेवल पे मैं छोड़ दूँगी इस स्टेज पर। देखिए गीला चिपचिपा सा लग रहा है हाथों में, पर आप बिल्कुल चिंता मत कीजिएगा, इसे हम रेस्ट पे छोड़ देंगे तो ये Perfect हो जाएगा। और देखिए हमारा इतना दूध बच भी गया है, तो हमें एक कटोरी और आधा कटोरी दूध लगा है। तो अब हम बना लेंगे चाशनी। तो चाशनी बनाने के लिए हमें packet पे दिया है 600 ग्राम की हमें चाशनी बनानी है। तो सेम मैं उसी कटोरी से 3 कटोरी शुगर ऐड कर रही हूँ। तो ये देखिए मैंने शुगर 3 कटोरी ले ली है और हमें 3 कटोरी पानी और थोड़ा सा और पानी इस्तेमाल करेंगे। इसमें देखिए थोड़ी सी इलायची दाने भी है, या वो मैं निकाल लूँगी। और इसमें 3 कटोरी और पानी ऐड करेंगे, थोड़ा सा और 3 कटोरी और आधा कटोरी पानी और ऐड करेंगे अब, क्योंकि हमें एकदम नॉर्मल से चाशनी बनानी है, कोई एक तार वाली चाशनी नहीं बनानी है। Gulab jamun की चाशनी ऐसी पतली चाशनी ही होती है। तो इसे मैंने गैस पे रख दिया है और शुगर डिज़ोल्व होने के लिए हम फ्लेम पर छोड़ देंगे।
इसे हम चलाते रहेंगे, मिक्स करेंगे हाई फ्लेम पर। अभी हमें इस वक्त कुछ नहीं करना है, बस हमें शुगर को डिज़ोल्व करना है। आप देख रहे होंगे कि चाशनी काफ़ी मटमैली सी लग रही है, क्लीन नहीं है। तो उसके लिए भी एक ट्रिक मैं आपको आज यहाँ पे बताने जा रही हूँ। जब आपकी चाशनी में बॉयल आ जाए तो आप फ्लेम को लो कर दीजिए और इसमें हम डाल देंगे दो से तीन चम्मच दूध। दूध ऐड करने से क्या होता है, सारी जो चाशनी की गंदगी होती है वो सब किनारे आ जाती है। देखिए दूध मिक्स होते ही साइड में देखिए आपको जाले दिखने लगेंगे। मिक्स कर देंगे हम। साइड में आप देखेंगे धीरे धीरे एक पतली सी परत जमने लगेगी। उस परत को निकालते ही हमारी चाशनी एकदम क्रिस्टल क्लीन हो जाएगी। तो दो मिनट हम वेट करेंगे। फ्लेम को हमें लो टू मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं। अगर हाई फ्लेम पे रखेंगे तो हमारी चाशनी ज़्यादा पक जाएगी। तो देखिए साइड में जाले बनना शुरू हो चुके हैं। ये देखिए इस जाले को हम निकाल देंगे। इस तरह से किसी करछी या चम्मच की सहायता से ये निकाल देंगे। देखिए सारी गंदगी निकल गई। एक से दो बार में ये सारा साफ़ हो जाएगा। और देखिए हमारी पतली सी चाशनी बन चुकी है। बस ये हाथ में चिपकनी चाहिए और इसमें हमने इलायची पाउडर ऐड किया है। तो देखिए यहाँ पे हमारा प्रीमिक्स भी एकदम परफेक्टली रेडी हो चुका है। ये देखिए अब हाथ से मैं इसे मिक्स कर रही हूँ तो अच्छी तरह से मिक्स हो जा रहा है। इसे हमें नॉर्मल जैसे हम रोटियों के लिए आटा गूँथते हैं उस तरह से मसल मसल के हमें आटा नहीं गूँथना है। पैकेट पे भले लिखा हुआ है कि आटे को अच्छी तरह से गूँथ ले, पर हमें आटा की रोटियाँ नहीं बनानी जो हम एकदम मसल मसल के गूँथते हैं। ये देखिए इसी तरह का आटा होना चाहिए। इससे हम आराम से gulab jamun के बॉल्स बना सकते हैं और ये इस तरह से बनाएंगे तो आपके बॉल्स कभी भी फटेंगे नहीं। बहुत बार तो होता है कि बॉल्स में क्रैक आ जाती है, जैसे ही हम तेल में डालते हैं वो अलग सी फूलने लगती है, मतलब फूलने लगती है इन the sense उसका शेप बिगड़ जाता है। तो इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो ये सारी दिक्कतें आपको नहीं होंगी। तो packet पे चालीस gulab jamun लिखे हुए हैं बनना, पर मैंने चालीस gulab jamun नहीं बनाया, मैंने मीडियम साइज़ के बनाए हैं। ये जैसे ही हम तेल में डालेंगे वैसे ये पफ होने लगते हैं। ये देखिए अच्छी तरह से पफ हो जाते हैं। तो इसे तुरंत पलट देना है और हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर तल लेना है। हाई फ्लेम पे हम नहीं तलेंगे वरना ये gulab jamun अंदर से कच्चे ही रह जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने gulab jamun की फ़र्स्ट बैच तल ली है। एक साथ मैंने ज़्यादा gulab jamun नहीं फ्राई किए हैं, पाँच से छः बस। और साइड में हम देख लेंगे कि हमारी चाशनी हल्की गर्म है, अगर ज़्यादा ठंडी हो गई होगी तो हम चाशनी को थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। तो देखिए मैं अपने गुलाब जामुनों को निकाल ले रही हूँ।
निकाल के हमें इसे हल्की सी गर्म चाशनी में ऐड कर देना है और सोकिंग के लिए छोड़ देना है। तो इसी तरह से हम बाकी gulab jamun भी तल लेंगे। और चलिए मैं आपको Kala jamun भी बता देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा येलो कलर और थोड़े से कटे हुए पिस्ता लिए हुए हैं, क्योंकि gulab jamun के अंदर फिलिंग करनी होती है काजू बादाम पिस्ता। तो मैंने यहाँ पे पिस्ता लिया हुआ है और थोड़ी सी एक चम्मच से चाशनी डाल दी है ताकि वो अंदर से भी मीठा हो जाए। तो देखिए मैंने इतना जो मिश्रण था उसमें से ये छः गोलियाँ बना ली है और इसी आटे से मैं देखिए काले gulab jamun बना रही हूँ। तो इस तरह कटोरी की शेप दे के हमें फिलिंग इसके अंदर फिल कर देनी है और बॉल को सील कर देना है। देखिए बंद कर लेंगे। बंद करके अच्छी तरह से राउंड कर लेंगे। और बिलीव मी फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी Kala jamun बनते हैं। इतने ज़्यादा गुलाब जामुनों से भी ज़्यादा Kala jamun अच्छे बनते हैं इस प्री मिक्स के। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये कैसा लगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने gulab jamun भी, Kala jamun भी फ्राई करने के लिए तेल में डाल दिए हैं और इसे हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो जिस तरह से हमने गुलाब जामुनों को फ्राई किया था सेम वही प्रोसेस है। तो देखिए जब हमारे गुलाब जामुनों में जैसा हमारा कलर आता है वैसा कलर आने के बाद हमें फ्लेम को हाई कर देना है और हाई फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए हमारे Kala jamun को फ्राई कर लेना। हाई फ्लेम पे ये सारा हम काम करेंगे। जब हमारे Kala jamun gulab jamun के रंग के हो जाएंगे तब हाई फ्लेम पर एक से दो मिनट में अच्छी तरह से हाई फ्लेम पर देखिए कलर से ही आपको पता चल जा रहे होंगे कि ये अब Kala jamun के शेप के लिए एकदम रेडी हो चुके हैं। देखिए इसे अच्छी तरह से हाई फ्लेम पे हम फ्राई कर लेंगे। एक से दो मिनट ज़्यादा समय नहीं लगेगा इसे फ्राई होने के लिए, हाई फ्लेम पे रखना है क्योंकि काले जामुन की यही बात होती है, अंदर से सॉफ्ट होते हैं पर बाहर की जो परत होती है वो थोड़ी सी कड़क होती है। तो देखिए हमारे Kala jamun एकदम परफेक्टली फ्राई हो चुके हैं। इसे मैंने शुगर सिरप में ऐड कर दिया है और इसे सोक करने के लिए हम रख देंगे। एक से दो घंटे में अच्छी तरह से सोक हो जाते हैं और परफेक्टली रेडी हो जाते हैं। तो देखिए मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। तो ये हमारा एक पहला gulab jamun है, इसे मैं कट कर ले रही हूँ। देखिए बेहतरीन। और हमारे काले जामुन को भी मैं आपको कट करके बता देती हूँ। ये बहुत ही सॉफ्ट बने हैं, बहुत ही डिलीशियस है। आप लोग एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो देखिए जैसे पैकेट पे gulab jamun बने सेम उसी तरह का gulab jamun बना है। साथ में आज हमने सीखा है कि Kala jamun भी कैसे बनाते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।